आपका आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ Aaj ka Mudda. मैं हूं आपके साथ साक्षी गुप्ता और आज बात करेंगे हम 24 की तकरार अकबर पर रार। छत्तीसगढ़ में 24 के दूसरे महासंग्राम के बीच अकबर पर सियासी तकरार बढ़ गई है। दूसरे चरण की हाई प्रोफाइल सीट राजनांदगांव को लेकर सबसे ज्यादा सियासी घमासान इस दौरान छत्तीसगढ़ में मचा हुआ है। वोटिंग से पहले बीजेपी ने भूपेश बघेल को घेरने के लिए एक बार फिर से भगवा अपमान का मुद्दा उठाया है। तो प्रदेश की सियासत फिर से गर्मा गई है। चर्चा करेंगे आगे इसी मुद्दे पर, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं ये रिपोर्ट।
24 का चुनाव देश में नई सरकार चुनने के लिए हो रहा है। बीजेपी मोदी के चेहरे के साथ चुनावी संग्राम लड़ रही है, तो विपक्ष मिले सुर मेरा तुम्हारा का गान तो गा रहा है, पर दिल से गले मिलता नहीं दिखाई पड़ता। और इस बीच मध्यप्रदेश की सियासत में बीजेपी के भविष्य की राजनीति के संकेत साफ मिल रहे हैं। पिछले दो दौरों में प्रधानमंत्री मोदी ने प्रदेश में बीजेपी की फ्यूचर प्लानिंग के साफ और पुख्ता संदेश दिए हैं। पीएम ने।
तो देखिए, आज छत्तीसगढ़ में सियासत लगातार बयानबाजी को लेकर एक बार फिर से चल रही है। कांग्रेस का वो बयान आपको सबसे पहले बताते हैं जो कि कांग्रेस ने पलटवार किया है, क्योंकि बीजेपी ने डिप्टी सीएम ने कहा है कि अगर आप कांग्रेस को भूपेश बघेल को वोट देते हैं तो अकबर और ढेबर को ये वोट जाएगा। तो वहीं कांग्रेस की ओर से इस पर पलटवार किया गया है। चर्चा आगे बढ़ाएँगे, लेकिन इससे पहले क्या कुछ बयानबाजी हुई है एक बार आप ये सुनिए।
राजनांदगांव लोकसभा क्षेत्र से भूपेश बघेल लड़ रहे हैं। इनको वोट देना यानी कि मोहम्मद अकबर को वोट देना, बिल्कुल ऐसा ही है। पाँच सालों तक सरकार चलाते समय इन्होंने सरकार नहीं चलाई, सरकार चलाई है अकबर ने, ढेबर ने, और उनकी जो सरकार चली है तो क्या अंधाधुन हुआ है सब जान रहे हैं। किस तरह से तुष्टिकरण की कांग्रेस की नीति परवान चढ़ी थी सब जानते हैं। कवर्धा में भगवा ध्वज के संदर्भ में जो विवाद हुआ था, भगवा ध्वज का अपमान हुआ था, उसकी सुध लेने वाला कोई नहीं था। बीरनपुर में जो घटना हुई थी उसकी सुध लेने वाला कोई नहीं था। कभी इन्होंने नहीं पूछा, सिर्फ वोट बैंक की राजनीति के चलते, सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति के चलते कि क्या हुआ है, क्या होना चाहिए था, सही क्या हुआ है, गलत क्या हुआ है और किस कारण से ये सब कुछ हुआ है। कारणों को नहीं पता लगाने के कारण परिणाम निकलता है कि साधराम यादव जैसे सीधे सरल गौ सेवक व्यक्ति को भी गला रेत कर मार दिया जाता है। मैं निस्संदेह इस बात को कहता हूं कि इस तुष्टिकरण की राजनीति को समाप्त होना चाहिए। हमारे छत्तीसगढ़ में तो इसके लिए स्थान ही नहीं होना चाहिए। और विशेष रूप से कांग्रेस के घोषणा पत्र में भी अब इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि वो क्या करने वाले हैं। सैम पित्रोदा, उनके जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के पदाधिकारी हैं, उन्होंने भी बहुत स्पष्ट तौर पर यह कह दिया है कि क्या होने वाला है।
राजनांदगांव की जनता भूपेश बघेल के समर्थन में खड़ी है।
राजनांदगांव का हर मतदाता चाहता है कि भूपेश बघेल जी उनका प्रतिनिधित्व करें। और इस बात का एहसास भारतीय जनता पार्टी को भी हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी संतोष पांडे चुनाव नहीं जीत रहे हैं। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी धर्म के आधार पे, जाति के आधार पे स्तरहीन राजनीति पे उतर आई है, लोगों में भ्रम पैदा कर रही है, भड़का रही है।
तो छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से धर्म की राजनीति पर बयानबाजी की जा रही है। इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ खास पैनल जुड़ चुका है, आपका परिचय कराते हैं। कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ धनंजय सिंह ठाकुर चर्चा में शामिल हो चुके हैं। धनंजय जी, बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ बीजेपी से पूर्व विधायक श्रीचंद सुंदरानी जी जुड़ चुके हैं, आपका भी बहुत स्वागत है। और साथ ही हमारे साथ स्टेट एडिटर आदित्य नामदेव जी भी जुड़ चुके हैं, आपका भी आदित्य जी बहुत स्वागत है। और चर्चा की शुरुआत आदित्य जी मैं आपसे करूंगी। देखिए, बयानबाजी तो आम बात है चुनावी समय में, लेकिन चुनाव से ठीक एक दिन पहले प्रत्याशियों पर इस तरह से बयान देना, धब्बा लगाना और उससे वोट हासिल करना, आप ये राजनीति, ये बयानबाजी कैसे देख रहे हैं चुनाव से ठीक एक दिन पहले?
देखिए साक्षी, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये बयानबाजी आखिर आ क्यों रही है, पोस्टर वॉर अचानक क्यों तेज हो गए हैं?
जी।
देखिए, छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छे से जानती कि पहला फेज का चुनाव बस्तर में हुआ, अब तीन फेज, माफ कीजिएगा तीन सीटों पर चुनाव है दूसरे फेज में, जिसमें कांकेर, राजनांदगांव और महासमुंद में सबसे ज्यादा निगाहें अगर किसी सीट पर किसी की भी शख्स की है तो वो है राजनांदगांव।
हम्म।
क्यों है राजनांदगांव? क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल मैदान में है, पिछली बार के सांसद को फिर से रिपीट किया गया भारतीय जनता पार्टी ने, संतोष पांडे मैदान में है। और सबसे बड़ी बात है कवर्धा में जिस प्रकार से मोहम्मद अकबर हारे हैं, मोहम्मद अकबर हारने का कारण वहां झंडा विवाद बताया जा रहा था, उसके बाद साधराम वाली घटना, बहुत सारी ऐसी घटना हुई कवर्धा में जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी को बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया कि कांग्रेस जो है वो एक वर्ग का फेवर करती है।
हम्म। जी।
रायपुर में भारतीय जनता पार्टी ने देखा है, कांग्रेस ने भी देखा है कि एजाज ढेबर के साथ होने का बहुत बड़ा नुकसान कांग्रेस पार्टी को उठाना पड़ा। रायपुर शहर की लोकसभा की जितनी सीटें सब भारतीय जनता पार्टी जीती, कांग्रेस हारी। तो भूपेश बघेल देखिए बहुत स्मार्ट नेता है, उनको मालूम है किसका उपयोग कब करना है। मैं बहुत दिन से चुनाव में हूं, राजनांदगांव में मैंने कहीं मोहम्मद अकबर को नहीं देखा, मैंने कहीं नवाज खान को नहीं देखा, जबकि नवाज खान एक समय में बहुत महत्वपूर्ण पदाधिकारी होते थे।
हम्म।
भूपेश, ये कहा जाता था कि भूपेश बघेल के अक्स हैं और जो नवाज खान बोलते हैं वही राजनांदगांव में होता है।
हम्म।
लेकिन इस पूरे चुनाव में नवाज खान को अलग रखा गया है, इस पूरे चुनाव में मोहम्मद अकबर को अलग रखा गया है, क्योंकि भूपेश बघेल भी जानते हैं कि हिंदुत्व का कार्ड जो भारतीय जनता पार्टी हर समय खेलती है उसका बड़ा नुकसान ऑलरेडी वो विधानसभा में झेल चुके हैं।
हम्म।
अब ये सीटें बहुत महत्वपूर्ण है, कवर्धा, बीरनपुर, इस तरफ से कवर्धा के अलावा राजनांदगांव का आसपास का बेल्ट, यही वो बेल्ट है जिसने पिछली बार कांग्रेस पार्टी को बड़ी चोट दी थी। हालांकि आठ में से पांच कांग्रेस ने यहां से जीती है, लेकिन कवर्धा का जो बेल्ट है वो बहुत सेंसिटिव बेल्ट है और ऐसे में किसी भी हालत में ये दो नाम का सहारा, नवाज खान हो गए, चाहे एजाज ढेबर हो गए, चाहे मोहम्मद अकबर, इनका अगर सहारा भूपेश बघेल लेते तो नुकसान होगा।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी जानबूझ कर चाह रही कि ये नाम सामने आए ताकि पब्लिक में जो परसेप्शन विधानसभा को लेकर था वही लोकसभा में बने और भूपेश बघेल इस ये चुनाव बहुमत से बहुत ज्यादा वोटों से हारे।
हम्म।
तो फिलहाल पोस्टर वार दोनों ही पार्टियों की तरफ से जारी है।
दोनों ही पार्टियों की ओर से जारी है। और दूसरी बात यह है कि भले ही भूपेश बघेल ने इन नामों का सहारा ना लिया हो, लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने ठीक एक दिन पहले इन नामों को उजागर कर दिया है बयानबाजी देकर। चलिए धनंजय जी, आपका, आपकी ओर मैं रुख करूंगी। देखिए, अगर आप यहाँ से भूपेश बघेल को वोट देते हैं, जनता यहाँ की भूपेश बघेल को वोट देती है, कांग्रेस को वोट देती है, तो ये सीधा वोट जाएगा अकबर और ढेबर पर। यह अपील की जा रही है, क्या इस अपील से आपको चुनौती लग रही है?
देखिए, यहाँ पे इस बयान के बाद ये स्पष्ट हो गया है कि राजनांदगांव लोकसभा सीट में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी की जमानत जब्त होने वाली है, संकेत भाजपा के लोगों को मिल चुका है।
हम्म
पहली बात। दूसरी बात, भूपेश बघेल जी इस प्रदेश के वो लोकप्रिय चेहरा है जिन्होंने किसानों को धान कीमत छब्बीस सौ अस्सी रुपये दिया। भूपेश बघेल जी इस प्रदेश का वो लोकप्रिय चेहरा है जो गौ माता के सेवा के लिए गौठानों का निर्माण के काम किया। भूपेश बघेल जी इस वो लोकप्रिय चेहरा है जिन्होंने छत्तीसगढ़ जो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी का ननिहाल है, यहाँ मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी के जो वन गमन पथ योजना है जिसमें वो वनवास के समय में थे, उसको उसका जीर्णोद्धार करने का काम किया।
हम्म
माता कौशल्या के मंदिर बनाने के लिए जो काम किया है, तो भूपेश बघेल जी तो लोकप्रिय चेहरा है।
हम्म
और अभी नरेंद्र मोदी जी भी छत्तीसगढ़ आए थे, छत्तीस घंटा करीब छत्तीसगढ़ में रुके थे और उनको पता चल चुका है कि छत्तीसगढ़ में नरेंद्र मोदी जी की हवाबाजी नहीं चली, इसीलिए अब भाजपा के पास बचता क्या है।
हम्म
जो भाजपा कल तक जो नरेंद्र मोदी के चेहरा पर जो वोट मांग रहे थे ना, आज उनको अकबर जी के चेहरा पर वोट मांगना पड़ रहा है। और भारतीय जनता पार्टी ने बता दिया कि नरेंद्र मोदी जी का ना तो चेहरा चल रहा है ना उनके भाषण चल रहे हैं, इसीलिए अभी अकबर जी के चेहरा पे वोट मांग रहे हैं। ये अपने नेताओं पे भरोसा नहीं है इनको, इसीलिए ये सांप्रदायिकता की बात कर रहे हैं।
हम्म
प्रदेश की जनता जानती है इस विजय शर्मा जी को, इनके गृह मंत्री बनने के बाद इनके गृह मंत्री बनने के बाद वो गौ सेवक साधराम यादव की हत्या हो जाती है, उसकी सुरक्षा ना तो नरेंद्र मोदी कर पाए, ना अमित शाह जी कर पाए, ना विजय शर्मा कर पाए।
हम्म सुंदरानी जी, सुंदरानी, सुंदरानी जी ध्यान से सुनते जाइए।
और आज ये बैठ के जो बड़े-बड़े भाषण दे रहे हैं ना, ये जनता इसको जानती है चीजों को।
हम्म चलिए धनंजय जी लौटूंगी।
जी।
सुंदरानी जी, मोदी फैक्टर, मोदी का चेहरे का असर यहाँ पर नहीं देखा जा रहा है, इसीलिए अब आपको अकबर के चेहरे का सहारा लेना पड़ रहा है और भूपेश बघेल की लोकप्रियता बहुत ज्यादा है, यहाँ पर असर नहीं होगा। कैसे देख रहे हैं आप?
नहीं, ये साक्षी जी धनंजय ठाकुर तय करेंगे कि मोदी जी का चेहरा नहीं चल रहा, या धनंजय ठाकुर तय करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी की बात नहीं चल रही, या धनंजय ठाकुर जी तय करेंगे कि भूपेश बघेल जी का चेहरा चल रहा है।
हम्म
अरे भूपेश बघेल जी को तो बड़े विश्वास के साथ इकहत्तर सीटें छत्तीसगढ़ की जनता ने दी थी, लेकिन भूपेश बघेल जी ने इन्हीं अकबर और ढेबर के कारण प्रदेश की सत्ता गंवा दी थी। भगवा झंडे का अपमान जहां पे कवर्धा क्षेत्र में हुआ, वहां भूपेश बघेल जी चुनाव लड़ने गए। भूपेश बघेल जी भगवे का सम्मान नहीं कर पाए।
हम्म
बीरमपुर की घटना जो हुई उसी क्षेत्र में हुई घटना, वहां पे उस परिवार को सुरक्षा नहीं दे पाए और संवेदनाएं भी प्रकट नहीं कर पाए। तो ये मुद्दे कभी खत्म होने वाले नहीं हैं और निश्चित रूप से ये एक विशेष वर्ग के लोगों को प्रोत्साहन देने का काम पाँच साल तक धन धान्य से भरपूर करने का काम भी भूपेश बघेल जी की सरकार ने किया है। तो कहीं ना कहीं उसका पाप तो इनको भोगना पड़ेगा।
सुंदरानी जी, लेकिन धर्म के राम नाम पर कब तक राजनीति, धर्म के नाम पर कब तक आप लोग बयानबाजी देंगे?
भूपेश बघेल जी निश्चित रूप से साक्षी जी
विधानसभा चुनाव में भी दी, असर भी पड़ा, लेकिन लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से, और राजनांदगांव अगर सीट की हम बात करते हैं तो कांग्रेस यहाँ से स्ट्रांग होकर निकली है विधानसभा चुनाव का अगर रिजल्ट देखें तो।
साक्षी जी ये बताइए, भगवे का अपमान हो हम चुप बैठे क्या?
हम्म।
बीरमपुर में अगर कोई घटना हो जाए, एक वर्ग के द्वारा किसी को मार दिया जाए, तो क्या भारतीय जनता पार्टी हाथ पे हाथ धरी बैठे रहे?
लेकिन चुनाव से ठीक एक दिन पहले ये बयानबाजी दी जा रही है। हम्म।
नहीं, एक दिन पहले नहीं, ये तो मुद्दे हमेशा हैं।
हम्म।
वो विजय, आदरणीय विजय शर्मा जी ने आज इस बात को उठाया है, लेकिन ये तो जन जन का मुद्दा है, कोई विजय शर्मा जी का मुद्दा थोड़ी है, वहाँ की जनता का मुद्दा है। और आप देखिएगा ग्यारह की ग्यारह सीटें हम जीतेंगे, हम बस्तर की सीट जीत चुके हैं, तीन सीटें कल जीतेंगे, उसके बाद हम तीसरे चरण में बाकी बची हुई सात सीटें जीतेंगे।
हम्म। चलिए आदित्य जी, आप कैसे देख पा रहे हैं ये बयानबाजी हो रही है, इसका क्या असर होगा? क्या राजनांदगांव सीट पर इसका असर होगा? भूपेश बघेल को लेकर असर होगा? जनता का मूड बदलेगा? क्योंकि आज का दिन ही अंतिम है और आज की रात जो है वो भारी है, तो क्या लगता है कि जनता इस रात में पूरी कहानी बदलेगी, क्या रिवीजन करेगी और इसका असर भी आपको पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है राजनांदगांव और बाकी दो सीट कांकेर और महासमुंद?
साक्षी देखिए, चुनाव के एक दिन की पहले की जो रात होती है वो कत्ल की रात होती है, इसमें कोई दो राय नहीं।
जी।
समीकरण बनते हैं, बिगड़ते हैं, और बनने बिगड़ने का एक खेल जो रात के जो 12 घंटे होते हैं, सुबह 7 बजे से वोटिंग है और आज रात भर जो समीकरण बनेंगे वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं।
हम्म।
देखिए राजनांदगांव में भूपेश बघेल सबसे बड़ा चेहरा है, इसमें कोई दो राय नहीं, और भूपेश बघेल केवल नहीं है, भूपेश बघेल कांग्रेस पार्टी का चेहरा है और पूरी ताकत भारतीय जनता पार्टी ने लगा दी है इस चेहरे को हराने के लिए।
हम्म।
और देखिए राजनांदगांव का इतिहास रहा है, पूर्व मुख्यमंत्री राजनांदगांव से हारे हैं, मोतीलाल वोरा हारे हैं राजनांदगांव से।
जी।
तो राजनांदगांव में देखिए हिंदुत्व का मुद्दा अचानक हावी किया है क्योंकि कवर्धा के वोटर्स को आपको पोलराइज करना है।
हम्म।
राजनांदगांव लोकसभा की अगर बात करें तो विधानसभा वार कांग्रेस स्ट्रांग है यहाँ पर, लेकिन वो विधानसभा की बात थी, लोकसभा के मुद्दे अलग होते हैं।
हम्म।
लोकसभा में इसमें कोई दो राय नहीं, मोदी का चेहरा बहुत बड़ा चेहरा है। उस चेहरे के अलावा ये धर्मत्व और जो धर्म की लड़ाई लड़ने जा रही भारतीय जनता पार्टी, ढेबर का नाम सामने आ रहा है, मोहम्मद अकबर का सामने आ रहा है।
हम्म।
मोहम्मद अकबर विधायक रह चुके हैं यहाँ से, और मोहम्मद अकबर के लिए कहा जाता है कि हिंदू मुस्लिम में कभी भेद नहीं किया उन्होंने, लेकिन नाम तो है मोहम्मद अकबर। घटनाएं लगातार हुई, पोलराइजेशन जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी कर रही है, कवर्धा के बेल्ट में इसका असर मुझे देखने को मिल रहा है।
हम्म।
राजनांदगांव का जो बेल्ट है, डोंगरगढ़ है, डोंगरगांव है, राजनांदगांव शहर है, राजनांदगांव के आसपास, क्योंकि देखिए ओबीसी बहुल इलाका भी है, ओबीसी के बड़े नेता भूपेश बघेल अप होते हुए बीच में नजर आ रहे थे, लेकिन हिंदुत्व का कार्ड, नवाज खान का नाम अचानक सामने आना, ये तमाम मुद्दे लेकर भारतीय जनता पार्टी इसने इस चुनाव को बहुत दिलचस्प बना दिया है। और भारतीय जनता पार्टी जानती है भूपेश बघेल का हारना ग्यारह सीटों में सबसे महत्वपूर्ण कोई सीट है भारतीय जनता पार्टी के लिए तो वो राजनांदगांव का। बाकी का सीट चल भी जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन राजनांदगांव में भूपेश बघेल को हारने में पूरी भारतीय जनता पार्टी जुटी हुई है उनको हराने के लिए। इसलिए अचानक एंड मोमेंट पे धर्मत्व का कार्ड खेला गया है। धार्मिक लोगों का नाम आ रहा है, मुस्लिम यहाँ के विधायक रहे उनका नाम अचानक किया जा रहा है ताकि पोलराइजेशन करके कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को बड़ा बड़ा फायदा यहां से दिलाया जा सके।
धनंजय जी, आप क्या कहेंगे? बड़ा प्रयोग किया है बीजेपी ने, बड़ी रणनीति बनाई है कि भूपेश बघेल को कैसे हराया जाए, और अब देखिए एंड समय पर इस तरह की बयानबाजी भी कर दी है। कहीं ना कहीं जनता का मूड तो बदलेगा। आप क्या सोचते हैं, क्या आपका कहना है?
और लोकसभा क्षेत्र की जनता समझदार और जागरूक है, और जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी दंगा कराने की सांप्रदायिक सोच रखती है ना, उसे जवाब देगी।
हम्म।
मैंने कहा ना, कवर्धा, उस कवर्धा के गौ सेवा की रक्षा नहीं कर पाए विजय शर्मा और नरेंद्र मोदी जी, उस कवर्धा के गौ सेवक साधराम यादव की रक्षा नहीं कर पाए विष्णु साय जी और अमित शाह जी, तो ये क्या किसकी रक्षा करेंगे?
हम्म।
ये चुनाव को देखते हुए घड़ियाली आंसू बहा रहे। दूसरी बात, साजा के उस विधायक की बात करूंगा मैं, बीरनपुर में जो घटना होता है, अमित शाह जी नरेंद्र मोदी जी आते हैं और राजनीतिकरण करते हैं, सत्ता में आते हैं विष्णु साय जी, और जब उस विधायक सदन में रोता है कि मेरे बच्चे को न्याय दो, तब ये भाजपा के लोग जागते हैं। प्रदेश की जनता, चाहे साहू समाज हो, चाहे यादव समाज हो, चाहे कोई भी समाज हो, भाजपा की
लेकिन सुंदरानी जी, जनता से जुड़े हुए मुद्दों पर आप लोग कब बोलेंगे? आप लोग विपक्ष में हैं और विपक्ष हमेशा छत्तीसगढ़ में जनता की आवाज, जनता की आवाज है। आप विपक्ष में जनता से जुड़े हुए मुद्दों पर कब बात करेंगे? छत्तीसगढ़ में पलायन सबसे बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है, महिलाओं के लिए आज भी थाने की सुविधा यहाँ पर नहीं है, अलग से थाना नहीं है, कोई बड़े उद्योग नहीं है, तो इन सारे मुद्दों को लेकर आप कब आगे आएंगे? धनंजय जी।
देखिए, हम तो काम किए हैं। मैंने कहा ना, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार ने इस प्रदेश के 20 लाख किसानों को कर्ज मुक्त किया, धान कीमत छब्बीस सौ अस्सी रुपए दिए ना, तो ये किसान विरोधी नरेंद्र मोदी
हम्म। हम्म।
अरे इकतीस सौ रुपए मिल रहा है, आप किस बात की बात कर रहे हैं?
जी, सुन लीजिए, सुन लीजिए ना, ये देखिए आ गई पीड़ा शुरू हो गई, चलिए बोल लीजिए,
छब्बीस सौ अस्सी की बात कर रहे हैं, इकतीस सौ रुपए किसानों को समर्थन मूल्य दे रहे हैं हम।
बोल लीजिए, बोल लीजिए, चलिए इनके पहले इनसे जवाब ले लीजिए, क्योंकि हल्ला करने में मजा नहीं आएगा डिबेट में।
सुंदरानी जी, एक एक करके, एक एक करके, क्योंकि आज महत्वपूर्ण दिन है, आज जनता सुनना चाहती है।
मैं कहा ना, जब भूपेश बघेल जी ने, सुनिए ना, जब भूपेश बघेल जी छब्बीस सौ अस्सी रुपए इस प्रदेश के किसानों को दिए ना, तो ये किसान विरोधी नरेंद्र मोदी जी की सरकार और नरेंद्र मोदी जी छत्तीसगढ़ आते हैं और बोलते हैं कि हम
हम्म। हम्म।
फिर किसान विरोधी बोल रहे हैं, इकतीस सौ रुपए हम दे रहे हैं और हम किसान विरोधी कैसे हो गए?
इकतीस सौ देंगे। ये सुन लीजिए ना यार, ये कैसे डिबेट? चिल्लाना चाहते हैं तो मैं चिल्लाऊंगा, साक्षी जैसे आप निर्देश करें, आप कहें तो मैं भी चिल्लाना शुरू कर देता हूं,
हम्म। नहीं, इस तरह से डिबेट नहीं करनी है।
या तो ये बात सुन ले या तो बोले तो मैं भी फिर चिल्लाने चिल्लाते रहता हूँ।
धनंजय जी, सुंदरानी जी आपके पास आऊंगी। सुंदरानी जी एक बार सुन लेते हैं, अच्छे से सुन लेते हैं, फिर जवाब आपसे लेंगे, पर्याप्त मौका आपको देंगे। धनंजय जी अपनी बात रखें आप।
ये किसान विरोधी हम कैसे हो जाएंगे?
आप बोले तो मैं चिल्लाना शुरू कर देता हूँ, मैं चिल्लाता हूँ
हम किसान विरोधी कैसे हो जाएंगे? इकतीस सौ रुपए हम दे रहे हैं, इन्होंने छब्बीस सौ अस्सी रुपए दिया और ये गलत बयानबाजी करेंगे, मैं चुपचाप सुनूं क्या?
तो फिर आपका आपका समय आगे जवाब देना ना भाई, क्यों डर रहे हो? आपका समय आगे देना।
आपको, आपको मौका देंगे ना, आपको मौका देंगे, आप अपना जवाब दीजिए उस समय। धनंजय जी आप बोलिए।
नरेंद्र मोदी यानी किसान विरोधी, जो इस देश के किसानों को भाजपा नेता आतंकवादी बोलते हैं और वो दिल्ली में कील ठोकवा देते हैं।
अच्छा इकतीस सौ दे वो विरोधी, जो इकतीस सौ दे विरोधी, जो छब्बीस सौ अस्सी दे वो सही।
और हमने जब छब्बीस दिया तो नरेंद्र मोदी जी यही घुटनों के बल आके टिके थे। भूपेश बघेल जी सरकार ने पैसा दिया तो छत्तीसगढ़ में आके घुटनों के बल बैठे नरेंद्र मोदी इकतीस सौ देंगे।
अरे दारू का काला बाजारी,
और नरेंद्र मोदी युवाओं के विरोधी जो ने तीस लाख पदों में नौकरी भर्ती नहीं किया, नरेंद्र मोदी यानी आरक्षण का विरोधी
भ्रष्टाचार, शराब में भ्रष्टाचार किया है आपके मुख्यमंत्री ने,
लेकिन
जिन्होंने आके आरक्षित
भ्रष्ट मुख्यमंत्री,
लेकिन लेकिन
वर्गों के आरक्षण को
अरे
विधानसभा चुन
खत्म किया,
हिंदुस्तान का सबसे बड़ा भ्रष्ट
धनंजय जी
नरेंद्र मोदी यानी आम
मुख्यमंत्री रहा है।
धनंजय जी, आप मोदी पर सवाल उठा रहे हैं, मोदी चेहरे को लेकर आप कह रहे हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव में भी आप लोगों ने ये मुद्दा खूब उठाया, लेकिन उसी लहर में जनता तो यहाँ पर डूब गई थी और विधानसभा चुनाव में रिजल्ट भी देखा।
और गरीबों का विरोधी, राजनांदगांव की जनता इस बार जवाब देगी। विरोधी हो, चाहे नौजवानों का विरोधी हो, चाहे महिलाओं का विरोधी हो, इस भाजपा नरेंद्र मोदी को सबक सिखाएंगे।
हम्म।
संतोष पांडे बहुत बुरी तरह चुनाव वहां पे हारेगी।
महिला विरोधी की आप बात कर रहे हैं, लेकिन महिलाओं ने ही, आधी आबादी ने ही तस्वीरें बदली छत्तीसगढ़ की और सत्ता से आपको बाहर कर दिया।
को भी धोखा दिए नरेंद्र मोदी जी ने।
हम्म।
अच्छा, महतारी वंदन योजना हम दे,
मणिपुर में, मणिपुर में महिलाएं निवस्त्र घूम रही थी
मणिपुर आज का हमारा मुद्दा
महतारी वंदन
और नरेंद्र
नहीं है, मणिपुर
योजना दे,
मोदी जी को शर्म
में बात नहीं
सत्तर
नहीं आया।
करेंगे।
लाख बहनों को हम एक हजार रुपया महीना दे और हम महिला विरोधी हो गए।
महिलाएं निवस्त्र घूम रही थी मणिपुर में, भाजपा की सरकार है और भारतीय जनता पार्टी उन महिलाओं की रक्षा नहीं कर पाई। वहां पे आप देखेंगे जंतर मंतर में पहलवान बेटियां धरना दे रही थी और नरेंद्र मोदी जी का पसीना नहीं आया, नरेंद्र मोदी का दिल नहीं पसीजा उस, उस सांसद के खिलाफ बोलने की। भाजपा के सांसद और विधायक कुलदीप सिंगर, चंद्रायण, ये बलात्कारियों को बचाने वाले लोग
अरे आप कितना भी बोल लो, जनता
चलिए ठीक है धनंजय
हैं।
मोदी जी के साथ
तो महिलाओं के
जी, धनंजय
है।
विरोधी है नरेंद्र मोदी जी, जो महिलाओं को मंगलसूत्र बेचने में मजबूर किया उसका नाम है नरेंद्र मोदी जी, उसकी सरकार।
जी अब आरोप लगाए हैं तो जवाब ले लेते हैं, अब आरोप लगाए हैं तो जवाब ले लेते हैं। सुंदरानी जी, सुंदरानी जी आपका समय है, आप अब आरोप लगाए हैं जवाब ले लेते हैं। सुंदरानी जी।
मैं बोल रहा हूं, ये कितना भी भूपेश बघेल को लोकप्रिय बताएं, भूपेश बघेल जी की के रहते ही इकहत्तर से पैंतीस पे आ गए। भूपेश बघेल जी के रहते ही कवर्धा से भारतीय जनता पार्टी, पंडरिया से भारतीय जनता पार्टी जीती है और हम तीन सीटों पे जीते हैं। अगर हम वोटों के गणित से देखें तो हम भारतीय जनता पार्टी आज भी आगे हैं, लेकिन जनता का विश्वास मोदी जी की गारंटी पे।
हम्म।
हमको किसान विरोधी बता रहे हैं धनंजय ठाकुर जी, जबकि हमने किसानों के इकतीस सौ रुपए का समर्थन मूल्य दिया कि दो साल का बचा हुआ बोनस हमने किसानों को दिया। आज किसानों की जितनी देखभाल या तीन हार्स पावर, पांच हार्स पावर के pump connection doctor Raman Singh ji की सरकार में पिचहत्तर हजार से साढ़े चार लाख के पंप कनेक्शन मुफ्त में किसानों को देकर पैदावार बढ़ाने का काम किया।
लौटूंगी धनंजय जी। हम्म।
जब छत्तीसगढ़ हमको मिला था 2004 में मात्र 16 लाख मीट्रिक टन धान होता था।
लेकिन धनंजय जी, धनंजय जी आखिरी समय में ऐसी क्या चुनौती आप देख पा रहे हैं, आपकी पार्टी देख रही है, जो धर्म के नाम पर अब सियासत इस तरह से बयानबाजी करना, अकबर ढेबर का नाम लेना, वो भी ठीक एक दिन पहले। आप कहते हैं कि बीजेपी धर्म के नाम पर राजनीति नहीं करती है, जाति के नाम पर राजनीति नहीं करती है। जब सीटों का बंटवारा होता है तो जाति सबसे अहम हो जाती है और जब चुनाव आता है तो बयान भी धर्म के नाम पर दिए जाते हैं। तो आपकी राजनीति को, आपकी रणनीति को कैसे समझे फिर?
सुंदरानी जी, आपसे मेरा सवाल था।
जी, क्या रिपीट करेंगे?
जी, मेरा कहना है कि धर्म के नाम पर आप कहते हैं कि हम राजनीति नहीं करते, लेकिन बयानबाजी धर्म के नाम पर होती है।
देखिए, अगर हिंदुओं पे अत्याचार होगा तो हम लोग चुप बैठ जाएं क्या?
हम्म हम्म
प्रभु राम का मंदिर अगर हमने 500 साल से प्रतीक्षा में थे लोग बनवाया, तो अगर हम इसकी चर्चा नहीं करेंगे क्या?
हम्म हम्म
अगर बीरमपुर में एक साहू परिवार के बच्चे की हत्या हो जाती है तो क्या हम इसकी आवाज़ नहीं उठाएं? सरकार इनकी थी, इनको जाना चाहिए था, वहाँ नहीं गए। अगर बीरमपुर की बात हम करते हैं, कवर्धा में अगर भगवा झंडे को अगर अपमानित किया जाता है तो क्या हम मौन धारण करके बैठे?
हम्म
फिर क्या हम सांप्रदायिक कहलाएंगे?
हम्म हम्म।
अगर इस ये सब करने से हमको सांप्रदायिक कहती है कांग्रेस तो हमें स्वीकार है। हम निश्चित रूप से हिंदुत्व, प्रभु राम और भगवे झंडे का अपमान कभी नहीं सहेंगे। ये अयोध्या नहीं जाते, प्रभु राम का मंदिर पूरा देश की जनता उमड़ पड़ी अयोध्या में, लेकिन कांग्रेस पार्टी के नेताओं को निमंत्रण मिलता, कांग्रेस पार्टी के लोग अयोध्या नहीं जाते।
चलिए, आज राम के नाम पर, आज आज राम के नाम पर बात नहीं करेंगे, आज मुद्दों पर बात करेंगे, विकास के नाम पर बात करेंगे। आदित्य जी, आ, कैसे देख पा रहे हैं? आपने दोनों को सुना है, धनंजय जी को भी सुना है, सुंदरानी जी को भी सुना है, अपने अपने आरोप हैं। हालांकि अब कल आ, चुनाव है, मतदान होने हैं तीन सीटों पर, आप किस तरह से देख पा रहे हैं? बाकी अगर दो सीटों का भी समीकरण देख लें और छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव को भी अगर एक बार हम देख लें तो आधी आबादी ने पूरी तस्वीरें बदल दी थी। ये आधी आबादी जो है वो किसकी ओर जाएगी और कहां पर इसका असर देखने को मिलेगा?
देखिए, कांकेर लोकसभा के कोई जिक्र नहीं कर रहा है। कांकेर में बीरेश ठाकुर हैं, भारतीय जनता पार्टी से नया कैंडिडेट पूर्व विधायक भोजराज भोजराज नाग साहब हैं, इस पर कोई चर्चा नहीं कर रहा।
जी।
महासमुंद में पूर्व गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू हैं, रूप कुमारी है, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही, क्योंकि देखिए सबकी निगाहें केवल एक पल राजनांदगांव में। क्यों है राजनांदगांव में?
हम्म
राजनांदगांव से पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह विधायक हैं, अभिषेक सिंह उनके जो बेटे थे वो कभी वहां के सांसद हुआ करते थे।
हम्म
संतोष पांडे राजनांदगांव लोकसभा में ही लोहारा जो है कवर्धा के पास वहां पर वोट डालते हैं। विजय शर्मा डिप्टी सीएम जो कवर्धा से आते हैं। पूरा सबका ध्यान केवल और केवल राजनांदगांव में, और भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छे से जानती है आखिरी मौका है ये। और आज रात जो चीजें आ गई सामने वो आ गई, और रात की जो बात होती निश्चित तौर पर सुबह तक लोगों के घर करके रहती दिमाग में।
हम्म
अगर ये मुद्दा दिमाग में डाल दिया गया तो निश्चित तौर पर इसका बड़ा फायदा मिलेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जानती कि
हम्म। आदित्य जी, एक और छोटा सा सवाल है, समय बहुत कम है, छोटा सा सवाल है, क्या खैरागढ़ का भी मुद्दा बन सकता है राजनांदगांव में और क्या भूपेश बघेल को यहाँ पर नुकसान हो सकता है इस मुद्दे से?
देखिए वो पारिवारिक मामला है। खैरागढ़ का जो मामला है, देवव्रत सिंह वाला दो पत्नियों का मामला है। पहली पत्नी को उन्होंने छोड़ दिया, दूसरी पत्नी से भी उनको दिक्कत थी। बहुत अलग तरह के मामले, किसी का पारिवारिक विषय उस पर मैं नहीं जाना चाहता।
जी।
खैरागढ़ में देखिए इसमें कोई दो राय नहीं कि ओबीसी वोटर्स बहुत ज्यादा है, और ओबीसी वोटर्स जहां रहेंगे भूपेश बघेल का पलड़ा भारी रहेगा। ये कांग्रेस जानती, भारतीय जनता पार्टी भी जानती। इसलिए भारतीय जनता पार्टी कवर्धा का बेल्ट, राजनांदगांव के आसपास के बेल्ट में ये ध्रुवीकरण चलाना चाहती है। अगर ये ध्रुवीकरण प्रॉपर काम कर गया साक्षी जी, तो निश्चित तौर पर इसका बड़ा फायदा भारतीय जनता पार्टी को होगा।
जी।
और कांग्रेस भी जानती है कि काम के सहारे और राम का नाम जब आता है या यहाँ पर धर्म का नाम सीधा तौर पर आता है तो इसका बड़ा नुकसान कांग्रेस पार्टी को होता है।
हम्म।
तो कांग्रेस पार्टी भी बहुत फूक फूक कर कदम रख रही है, विकास पे बात कर रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे को छोड़ना नहीं चाहती, क्योंकि वो जानती है ये तुरुप का इक्का है, जब तक भारतीय जनता पार्टी ने इस इक्के को चला है तब तक भारतीय जनता पार्टी का फायदा हुआ है।
लेकिन आज देखना होगा आदित्य जी, क्योंकि आज की रात जनता रिवीजन करेगी कि आखिर कौन सी पार्टियों ने क्या विकास किए हैं, किसने मुद्दे उठाए हैं और छत्तीसगढ़ में आगे भविष्य किस पार्टी की ओर दिख रहा है, ये तो आज जनता जनार्दन ही तय करेगी और कर अपने अपने घरों से निकलेगी, वोट करेगी। बहुत धन्यवाद चर्चा में शामिल होने के लिए आप सभी का। तो देखिए, छत्तीसगढ़ में बयानबाजी को लेकर सियासत लगातार जारी है। एक बार फिर से बीजेपी ने धर्म के नाम पर बयानबाजी दी तो कांग्रेस कहां पीछे रहने वाली थी, कांग्रेस ने भी पलटवार किया और कहा कि भूपेश बघेल की छवि पर कितने भी दाग लग जाएं, लेकिन यहां की जनता यानी कि राजनांदगांव की जनता उनके साथ है। अब देखना होगा कि आखिर राजनांदगांव की जनता का मूड क्या है, ये तो 4 जून को ही स्पष्ट हो पाएगा। लेकिन चुनाव से जुड़ी हुई हर जानकारी बंसल न्यूज पर आपको सबसे पहले पहुंचाएंगे, इसीलिए देखते रहिए आप। नमस्कार।